कि लोटस आयर्वदा इंडिया में आपका स्वागत है मैं हूं पल्चो अधरी आज हम बात करेंगे सभी दोसों को संतुलित रखता है केसर का पानी सिहत के लिए होता है फाइदेबंद तो किस तरह से फाइदेबंद है मैं आपको बता रहा हूं आपको करना से इतना है चैनल को सब्क्राइब कर लेना है बेल आइकोन की घंटे बजा दें जिससे हमारे आने वाले सारे वीडियो सबसे पहले आपको मिलें तो आई शुरू करते हैं आज कर वीडियो केंसर की खुस्पू स्वरी केसर की खुस्पू जितनी मन को लुबाती है उतना ही इसका सेवन सेवत के लिए लापकारी साबित होता है केसर अपनी खुस्पू रंग और औसेदी गुड़ों के लिए जाना जाता है यही कारण है कि केसर का उप्योग प्राचीन काल में आयर कि एना केबल हमारे भूचन को स्वाधिष्ट बनाता है पलकि हमारे सरीर और मन के लिए भी बहुत लाब्दायक है केसर में मौजूद एंटी ऑक्सिडेंट और एंटी इंफिलमेंटी गुर्ड हमारे सरीर की इमुरिटी को बूश्ट करने में मदद करते हैं जिससे बिमारियों और संक्रमों से बचाव होता है आईड़ बेद में केसर का बिशेश सिस्तान है ऐसा इसलिए क्योंकि एतिनों दोसों बात पित और क कफ को संतुलित करने में मदद करता है कि केसर का गुंगुना पानी सेहत के लिए लाबदायक होता है कि केसर का पानी पीनी के फाइले केसर का गुंगुना पानी पीने से सरीर में तीनों दोसों का संतुलन हो सकता है बात दोस्का असंतुलन आमतोर पर चिंता अनिद्रा और गश्टिक समस्याओं का कारण बनता है ऐसे में केसर का गुंगोना पानी पीने से मन को सांती मिलती है और पाचंतंत सुधरता है वहीं पित दोस्त के असंतुलन के कारण गर्मी जलन और चिर्षड़ेपन का असास होता है ऐसे में केसर में ठंडक परदान करने वाले गोड़ों होते हैं जो पित दोस्त को सांत करने में मदद करता है इसे में केसर का गुंगोना पानी पीने से कफ दोस्त को संतुलित करने में मदद मिलती है और यह सरीर में टॉक्सिंस को निकालता है और मेटापॉलिज्बिन को बढ़ाता है पहला केसर में एंटी ऑक्सिडेंट और एंटी इंफ्लेमेंटी गुड होते हैं जो इमूल्टी को मजबूत करते हैं केसर का गुर्ण गुना पानी पीने से सरीर को बिमारियों से लड़ने को तेजित करता है और अपच जैसी समस्याओं से रहत दिलाता है यह पाचन एंजाइनों को बढ़ाता है जिससे भोजन का पाचन बहतर होता है तीसरा गुंगोने पानी में केसर का सेवन मांसिक तनाव और चिंता को कम करने में मदद करता है यह मूट को सुधारता है और न चौता कैसर में कई तरह के जरूरी एंटियॉवक्सेडं गोड़ होते हैं जो तोचा को निखारने और उम्र बढ़ने के लक्षनों को कम करने में मदद करते हैं केसर एक तो पानी केसर इक तो गरम पानी पीने से तोचा हिल्दी होती है जिससे नेसरली निखार आता है पां साहख होता है और kolostol के लेवल को कम करता है जिससे heart disease का जोकिन कम होता है केसर का पानि कैसे बनाएं का केसर का पानि बनाने के लिए एक कप गुन्गना पानी में 4-5 के-फर के पंखुरिया डालें और 5-10 10 मिनिट तक इसे भीगने दे जैसे ही इसमें अच्छा रंग और खुस्पू पानी में आ जाए वैसे ही इसका सेवन करें स्वाग बढ़ाने के लिए आप इसमें सहद भी मिला सकते हैं इसके अलावा केसर के धागों को रात भर के लिए पानी में भिगो कर रखें और अगली स सुबह कि इसे गर्म करें और इसके बाद इसको पीएं तो यह था हमारा आज का वीडियो आपको गसा लगा कमेंडियों के जुरू बताएं धन्यवाद